बीजीय विधिया पहला, प्रतिस्थापन विधी हमने दो चरों के रैखिक समीकरनों का हल आलेखों की साहिता से प्राप्त करना सीख लिया अब हम दो चरों के रैखिक समीकरन को हल करने के कुछ और तरीकों पर चर्चा करेंगे एक तरीका तो ये है जिसमें हम एक चरका मान दूसरे समिकरण में रख कर उसे एक चरके रेकिक समिकरण में बदल लेते हैं और फिर उसका हल प्राप्त करते हैं आगे के उधारण में इसे देख सकते हैं उधारण 9 एक छोटी गुफा में कुछ खर्गोश और कुछ पक्षी है जिनके कुल 35 तथा 98 पैर है तब पक्षियो वह खर्गोशो की संख्या ज्याद किजिए माना खर्गोशो की संख्या बराबर X तथा पक्षियो की संख्या बराबर Y खरगोशो के सिरो की संख्या धन पक्षियो के सिरो की संख्या बराबर 35 इसी लिए एक्स धन वाए एक्स धन वाए बराबर 35 यह हमारा समीकरण एक है खरगोशो के पैरो की संख्या धन पक्षियो के पैरो की संख्या बराबर 90 इसी लिए चार एक्स धन दो वाए बराबर 90 दो उभैनिश लेने पर कोश्टक में दो एक्स धन वाए बराबर 90 यह दो एक्स धन वाए बराबर 98 बटा दो यह दो एक्स धन वाए बराबर 49 यह वाए बराबर 49 रिण दो एक्स यह हमारा समीकरण दो है समीकरण एक में वाए बराबर 49 रिण दो एक्स रखने पर हमें प्राप्त होंगा समीकरण एक में एक्स के स्थान पर हम एक्स रखेंगे धन वाए के स्थान पर हम 49 रिण दो एक्स रखेंगे बराबर 35 हमारा समीकरण एक था एक्स धन वाए बराबर 35 समीकरण एक से समीकरण एक से एक्स धन वाए बराबर 35 एक्स के स्थान पर एक्स धन वाए का मान हम समीकरण दो से वाए का मान रखेंगे 49 रिण 2 एक्स बराबर 35 या एक्स रिण 2 एक्स बराबर रिण एक्स बराबर 35 धन उन्चास का पक्षानतर करने पर रिण उन्चास या रिण एक्स बराबर रिण 14 या एक्स का मान हमें प्राप्त होता है 14 अब समीकरण 2 में X का मान रखने पर समीकरण 2 में X का मान 14 रखने पर रखने पर Y बराबर 49 रिड़ 2 X या Y बराबर 49 रिड़ 2 X का मान 14 रखेंगे हम बराबर 49 रिड़ 28 तो Y का मान हमको प्राप्त होंगा 21 तो इस पष्टता खरगोश की संख्या चौदा एक्स का मान 14 है तो खरगोश की संख्या चौदा और पक्षीओ की संख्या ओद या इस प्राप्त पर आद इंड़ 29 अज़ 1 बराब cognitive計 चाव कण